तो हलो एवरिवन ये वीडियो है उन सारे लोगों के लिए जो एस्पायर करते हैं करियर में बहुत बड़ा वाला ग्रोथ जल्दी ग्रोथ धेर सारा पैसा और अपकोस रिस्पेक्ट तो उन सारे एस्पेरेंट्स के लिए है जो अभी अभी नौकरी में आये हैं जो कई साल कर रहे हैं लेकिन ग्रोथ नहीं देख रहे हैं जिनको ज्यादा पैसा चाहिए बड़ प्रमोशन कम मिल रहा है तो यह मेरा मैरेजमेंट थाट जो है वह आपको आई-एम्स में भी नहीं सिखाया जाएगा या किस तो में सिखाया जाएगा पेई करना पड़ेगा बहुत ट प्रूप करेगी और हर दिन आपको ग्रो कराएगी हर दिन आपका पैसा बढ़ाएगी बढ़ागे बढ़ने से पहले मेरा सबसे रिक्वेस्ट होगा कि चैनल को जो सब्सक्राइब कर लिजेगा चैनल आपका है तो आप कैसे अपने करियर अपने प्रोफेशनल जर्नी से ही रिच बन सकते हैं तो चार पॉइंट बताने वाला हूँ फिर चार पॉइंट को मैं ब्रेक करूंगा जो पहला पॉइंट है ट्राइट वाट यूर मैंजमेंट ऑर्गनाईजेशन डिमांड इमांड सेकंड पॉइंट है रिस्पेक्ट यूर हिरारिकी और थर्ड और फॉर्थ पॉइंट जिसपे मैं जादा डिसकस करने वाला हूँ वो है तो अब आजाते हैं पहले पॉइंट पहला पॉइंट है सबसे पहले आपको जानना जरूरी है कि आपका ऑर्गनाईजेशन आपकी आपका इंसिटूशन आपसे क्या डिमांड करता है किस रोल के पिठ बैधे हो किस रोल के लिए आप हायर किए गया हो किस रोल के आप बैठे हो यह क्लियर कट अडर्स्टैंदिंग आपको अपने सिर्ण से आपको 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 जिसके आपको समझना होता है यह चल्ड से अ Ngay科's Day Wor Am I के लिए best fit होंगे और अच्छे से आप answerable होंगे किसी भी responsibility के लिए maximum लोगों को clarity ही नहीं होती उन्हें करना क्या है या उन्हें clarity होती है लेकिन वो अपने आपको illusion में रखते हैं और अपने आप कोई नहीं clear कर पाते हैं मुझे करना क्या है आप आते हो office इधा उधर अपने आपको justify करते हो यार किसी को भी अगर high level पे या mid level पे ही even आप ऐसे join करा लो तो अपना job तो justify करेगा ही बीजी दिखेगा इधा उधर move करेगा लिखता पड़ता रहता है but output आपका major किया जाता है आपकी अपनी profiles के definition से आपको जो define किया गया है आपको जो responsibility दी गई है उसका output आप कितना दे रहे हो कितने भी बीजी हो कितने भी अच्छे हो कितने भी helping nature के हो लेकिन आपका अपना जो role जिस चीज़ के लिए defined है उसका output नहीं मिल रहा है you'll be you know less important person for the organization दूसा point है respect your hierarchy बहुत सारे लोगों को मैं जानता हूँ बहुत सारे organization में ऐसा देखता हूँ कि एक बंदा जो नीचे hire किया गया है सीधे boss के cabin में जाके good morning sir या एक office boy offer किया गया है उसकी responsibility नहीं है कि CEO को चाहे दे चाहे देने के लिए कोई और है लेकिन वो जाके उसको good morning बोल दिया एक manager है junior level पर जाके सीधे अपने दो boss उपर यानी hierarchy में दो तीन उपर वाले को good morning good sir कुछ भी अपना काम दिखाने के लिए या सीधे phone कर दिया कि sir वो मेरे boss का phone इस time busy जा रहा था बड़ा urgent काम था मैंने स कर सकता आपको company से और आपको काफी टेंट कर सकता आपकी अपनी profile पे आपकी अपनी credibility पे जो future में जाके नुक्सानी करेगा और डिले कर देगा आपके promotions बाकी चीजों को अगर even if आप बहुत अच्छा एक अच्छे talented person होंगे तो भी तो यानी hierarchy को उतने लोगों को ही आप सम नहीं है, third point था know your limitations, आपको यही second point से ही जुड़ा हुआ मसला है यह कि आपको पता होना चाहिए कि आपकी क्या limitations है, कितने decisions आप ले सकते हो, कहां पे आपको boss को intervene करना पड़ेगा, कई-कई बार कुछ decisions आप अगर लेते हो बिना boss को inform करा, even if the decision is good for the organization sometime, then also it may went wrong, तो यह भी हो जाता है, और आपको इसके लिए अपनी reputation loss, अपनी इनो बाकी चीज़ें आपको नुकसान उठानी पड़ती है, so try to be in touch with your immediate boss, उनको confidence मेलो, और कोई भी ऐसा decision जिसके लिए आप directly authorized नहीं है, मत लीजे, मत लीजे, बहुत ही worst case आगया, और आपको लगता है, नहायत ही organization, then only you can take such decision, but immediately inform as, you know, as soon as your communication, you know, connect with your seniors, and say sorry that you have taken this decision without his or her consent, तो ये होगा, आपके limitation, limitation, आपको पता होगा, you'll be working very fine, अब आजाता है, चौथा point, fourth point पे मैं आपको बताने वाला हूँ, वो सारे management घ्यान, जो आपको चाहिए, और वो एक करके मैं discuss करूँगा, पाँच ग्यान है, पाँचो ग्यान क्या-क्या है, सबसे पहला जो ग्यान है, be great listener, ये सबसे पहला ग्यान है, दूसरा ग्यान है, think out of the box, तीसरा ग्यान है, ready for hard work, and let your work speak, not you, ready for hard work, and let your work speak, not you, fourth point है, okay, smart work by solving bigger problem, and the पाँच मा, भाई साब, ये future will be yours, and you will be ultra rich, believe me, तो चलिए सुरू करते हैं one by one, be great listener, एक book है, psychology of money, उसमें बोला ग्या है, bird, a wise old owl lived in an oak, एक पेड़ है, more he saw, the less he spoke, the less he saw, the less he spoke, वाई आरंट वी आल लाइक तैट वाईज ओल्ड पर्ड, इसमें बोला गया है, कि आप कम से कम बोलिये, जितना कम आप बोलेंगे, उतना जादा आप सुनेंगे, जितना जादा देखेंगे, उतना जादा आप समझेंगे, मतलब इसका कहने का मतलब यह है कि आपको सुनना जादा है, समझना जादा है, बोलना कम है, मैनेजमेंट में जबान से नहीं, काम से बोला जाता है, दूसरा पॉइंट था, ready for hard work and let your work speak, let your work speak, मैनेजमेंट में, और्गनाईजेशन में, कॉर्परेट्स में कितना भी आप समार्ट वर्क कर लो, लेकिन हार्ड वर्क का कोई substitute नहीं होता, हिस्ट्री कहती है, आपके parent कहते है, आपके grandparent कहते है, सब लोग कहते हैं, तो गरत होगा नहीं, तो hard work हमेशा पे करता है, जितना ज़्यादा मेहनत करोगे, उतना ज़्यादा आप और ज़्यादा deeper गुसोगे, और ज़्यादा better knowledge आपके पास आएगा, and of course, आगे बाप smart work भी कर रहे हो, तो भी आपकी efficiency ज़्यादा होगी as compared to others, and you will be limelight, and soon, you will be getting all things you deserve. Think out of the box. जो आपकी company में कोई ढूड़नी पा रहा है, आपने बहुत सारी यार चीजे देखिये होंगी, कि नए-नए startups आ रहे हैं, यह जो नए-नए startups हैं, इन startups में आपको पता है, वही successful हो रहे हैं, जिनके ideas unique हैं, अब आप सोचो गयार, 140 करोड का India, और आपने unique कैसे बना ली, लेकिन आपने उस पर work कर दिया, you have started early, और suppose five other people have started at the same time, but you finished in a good way, in a most effective way, तो out of the box thinking यह होता है, think out of the box, अब आजाते हैं, fourth point पे, showcase smart work by solving bigger problem, अगर आपने अपने senior की, अपने management की कोई बड़ी problem solve कर दी, जो से परेशान है, उनको solution नहीं दिख रहा है, बहुत ज़दा cash involvement है, बहुत ज़दा money involvement है उसमें, और आपने उसको easily solve कर दिया, तो भाई साब फिर कुछ बचा नहीं है, आपको बहुत ज़दी आप उपर आने वाले हो, आपका fortune खुलने वाला है, और पांचवा point, last but not the least, future will be your, future will be ultra rich, आप बहुत उपर जाने वाले हो, you'll be ultra rich person, आपका future होने वाला है, बहुत पढ़ियां, bright, पैसे वाले, company के CEO हो सकते हो, आप बहुत जल्दी company के top management में आपका नाम होगा, ये guaranteed है, तो I'm sure इस वीडियो से आपने को सीखा होगा, I hope आपको अच्छा लगा होगा, please अपना comment करके बताईए मुझे कैसा लगा, so that मैं कुछ और वीडियो आप लोग के लिए बनाओ, comment ज़रो करिएगा,